हेलो फ्रेंट कैसे हैं आप सब मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है देखे फ्रेंट्स आज हम लेकर आए हैं एक आपके लिए पांच छे नंबर के लड़ू बोपाल के लिए एक जो हमारा बैड है हमने बनाया जो कपड़े से तो किस तरह से हमने इस बैड को बन किरने के लिए हमने 11 & 11 का कपड़ा ले लिया है जो हमने दो पीस में यह कपड़ा लिया है देखिए इसके दोपीस 11 बाई 11 के लिया है इस तरह से हम स्कूर हंक कि आप समझ सकते हैं उसके बाद फ्रेंट्स हमने तीन इंच का एक ऐसे फोल्डिंग में जैसे यह हमारा यहां से लेकर यहां तक 6 इंच का गला है यह देखिए यहां से लेकर यहां तक जिस तरह हम गला काटते हैं तीन इंच का फोल्ड करके तो यह हमारा पूरा चेंच का है तो यह गला काटने के बाद हमने इसे पाइपिन से फिनिश किया है और डेकोरेशन के लिए यह रि इस्तर की शेप देने की पूरी कोशिश की है फ्रेंट्स देखे और ये जो हमने इसको एक सिलाई हमने यहां आउंदर की तरफ लगाई है ये चारो तरफ यह आप कम जादा भी कर सकते हैं सिलाई उससे कोई फरकल नहीं पड़ता देखे फ्रेंट्स और उसके बाद हमने एक सिलाई बाहर के तरफ लगाए जिसमें हमने अपनी डोरी डाली है और यहां हमने इसमें कोटन भरी हुई है और देखे फ्रेंट्स जी स्टेम हम इस डोरी को खिचेंगे यह जो हमने डोरी डाली है तो हमारा जो है यह बिस्तर साथ और ये दो बाए पांच है देखे फ्रेंट्स इस तरह से हमने दो तक ये बनाए है और इसके ये देख आप लटकन देख सकते हैं जो सिरफ हमने डेकोरेशन के लिए ही लगाई है ये देखे चोड़े वाला रिबन हमने यूज किया एक इंच वाला और इसके साथ फ्रें तो उसमें हमने एक पलस का एक पलस की सिलाई की है देखे इस सिलाई को आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं एक सिलाई और भी हो सकते हैं इस तरीके से वो आपके अपनी मर्जी है आप कितना डेकोरेट करना चाहते हैं फ्रेंट्स देखे फ्रेंट्स ये हमने लड़ू ब देखिए इस तरीके से ऐसे और ये देखिए ये बिश्थर हो गया और इनका बैड हो गया कैसा लगा फ्रेंड्स आप आज आपको ये बैड बनाने का तरीका और पर फिर मिलते हैं किसी नैक्स वीडियो में तब तक किलिए नमस्कार